ॐ ये लोआठेक, वेलकून्सक्य के चनल। युजो आप देखर रही है कि Сिमेंस का टेंपरेजर ट्रास्पमिटर है और आज मैं आपके इस वीडियो में ये टेंपरेजर ट्रास्मिटर की जो कनेक्शन जानक इसमें जो पावर सप्पले के कनेक्शन कहां करते हैं और इसमें जो sensor लगाते हैं जो के RTD और थर्मकपल की sensor जो लगाते हैं और sensor इसमें कहां लगाते हैं और एक साथ में आप कितने RTD और कितने थर्मकपल आप इसमें लगा सकते हैं उसके connection के बारे में मैं आपको इसी वीडियो में पूरी जानकारी दोंगा और उस का और इसका जो स्पेसिविकेशन और इसमें जो कन्फिग्रेशन और इसका जो सारा कुछ टिटेल्स मैं आपको इस वीडियो में पुरा बता हूँगा फ्रेंज ये वीडियो पुरा लास्त देखिए अगर मेरा चैनल अभी तो सब्सक्राइब नहीं कहा तो प्लीज मेरा चै केसे करते हैं मैं आपको सबसे पहलु बता देता हूं है हिर ए्टों जो आप सिमेंज का टमपा स्क ट्रांस्मिटर देख रहे हो इसके आपको साथ हो इस पार्स वादिपोता देता हूं के लिए दिए यह प्रेंस यह जो आमारा सिमेंज का टेंपर्टै ट्राश्मिटर है इसमें टोटाल से पर इसमें पर इसमें जो दिया गया है ऑके और चालिए मैं आपको बता देता हूं यह अपको बता देटा हूं देखे फ्रेंच यहाँ पर आपको जो एक नमबर और जो यह जो हमारा दो नमबर की पॉंट जो दीख रहा है इसका उपर में देखे एक नमबर की उपर में आपको जो पॉजेटिव का साइन आप जो देख पारे होंगे और इसी तरह देखिए फ्रेंट् Mainly यह मारा two number point है second point की उपर में आपको जो negative का sign आपको जो दिख रहा है ज्यानकि यह point में जाने कि एक number और जो दो number की point में आपको जो power supply की connection करने है ज्यानकि यह side जाने कि एक number की site में जो कि आपको जो positive sign आपको जो दिख रहा है यह positive sign में आपको जो 24 volt की जो power supply होती है आपको जो positive तार इसमें लगाना है और इसी तरह यह जो second number की point में आपको जो negative sign दिख रहा है इसमें आपको जो negative तार लगाना है और उसके बाद देखी friends यहाँ पर जो 3 number, 4 number, 5 और जो 6 number की इसमें आपको जो sensor लगाने है और sensor किस तरह लगाता है अभी मैं आपको बताऊंगा और इसके connection करने से पहले मैं आपको और एक चीज बता जाहूंगा फ्रेंस ये वीडियो की last में मैं आपको एक छोटा सा वीडियो की दे दूँगा जाने कि ये जो सीमेंस का temperature transmitter की जाने कि इ मैं आपको इस वीडियो की last में मैं आपको दिखा देंगा और चाले ये temperature transmitter में किस तरह sensor connection करते हैं मैं आपको दिखा देता हूं यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपको जो एक symbol जो है नजर आता होगा देखी फ्रेंस ये जो आपका जो है symbol ही यहाँ पर दिख रहा होके जाने कि ये side अलग है और ये side total अलग है जाने कि ये transmitter में आपको जो दो थर्मकपूल एक साथ जाने कि पारलेली आप इसमें connection कर सकत जाने कि किस तर्या connection करते हैं चालिए अभी मी आपको बता जैता हूं देखे फ्रेंस अगर आपको जो 2 थर्मकपूल लगाने है थर्मकपूल में friends क्या होता है आपको जो 2 दोर तार दिखने को मिलता है यान कि इसी तरह जो कि आमारा दो थर्मकुपल है इसमें आपको जो चार तार देखने को मिलता है यान कि एक साइट आपको जो जो आमारा तीन नबर और जो चार नबर पॉंट पे आपको जो एक थर्मकुपल लगा देना है और इसी तरह आपको जो पांच नबर और जो छे नबर पे आपको जो दूसरी थर्मकुपल की connection कर देने हैं यानि कि यह जो हमारा जो बीच बाला पॉंट है बीच बाला पॉंट की जो simple है आपको देखे फिरंच यह साइट में इसाइट अपको जो फिता है यानि कि नेगेटिव तार आपको जो दूसरी थो थर्मकुपल ₩ है इसाइट की जो पोजेटिव तार आप को जो 5 नबर और 6 नबर पर पूसितापक नुपन को इवाए ताल लगाने और आपके मन में यह भी शफला ल peculiar हम झूर tut in नलबर और फ्रहत ही नाबर पर एंकिкие नंबर हम उमजो थर्मकापल के cm प्रश्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार् वाल पजेटीव साइन इसमें Check 2 और यह साइट में जो नेगेटीव साइन इसमें जो दीगी ओके और इसलिक पांच नमर और छतना पर बेंए पांच नमक्र पॉजाटीव तर लगाएंगे और उस में लगाएंगे क्यों कि यहाँ पर थो शिमब़ इसमें झो देगे year okay और यह जो सिम्बल है है यह आमार जो थर्मकपल की सिम्बल है और यहां पर अपको जो थर्मकॉपल की negative तया लगाने है ओके वर इस तरह आपको जो थर्मकॉपल connection करने हैं एगर एग थर्मकॉपल connection करते हो तो आप जो यह सैट में connection करें runaktाओा करने की कोई दिक्कर नहीं है और देखे इसमें जो टोटाल इसमें जो चार पॉंट इसमें जो दी गए ओके और आटेडि जो होता है फ्रेंस हमारा 2-3-5-8 ओर 4-5-8 होता है और आटेड जो 2-5-8 यह अभी ज्यादातर मार्केट में एभूलेबल नहीं है कियोंकि इसका जो आकुरेसी जो है यह भूत लो अब यह जो आप देख रहे हो यह मेरे पास जो यह 3OR के RTD है मैं आपको दिखा देता हूँ देखी प्रिंस इसमें आपको जो दो जाने की वाइट कलर की तार दिख रहा है यह इसका जो रेफेरेंस पॉंट है जाने की एक जो है हमारो जो नेगेटीव पॉंट है और दूसरी जो इसका जो corresponding जाने की रेफेरेंस तार इसमें जो दीगे है और यह जो देखी प्रिंस यह जो रेट कलर की तार आप देख रहे हो यह इसका जो पॉजिटिव तार है और पॉजिटिव तार इसमें आपको क्या करना है देखी यह जो टेंपरेजर ट्रांस्मिटर में और चाले फ्रइंच अब यह जो टेंप्रेजर transmitters की मैंने अलड़ी लेडरा कर रखाऊ उसके बारन में थोड़ा से मैं आपको ट्रहेंग करके समझा जाँ विद्यो की last में यह जो ही टेंप्रेजर की ट्रान्स्मिενตर की a January data satya के उपर मैंने अलड़ी एक वो डाटाशेट देखके इसके बारे में आप जान सकते हैं और चालिए फिरंस अभी मैं आपको ड्रोइंग में इसके कनेक्शन के बारे में थोड़ा सा बता देता हूं और देखिए फिरंस यह जो मेरे पास मैंने अले इसका जो ड्रोइंग की कनेक्शन कर रखाऊं और अभ और इसी तरह देखी फ्रेंस यह जो 6 नबर तार है और इस जो 6 नबर की जो solid line है यह आमार जो thermocoply के लिए नहीं है यह जो RTT connection कनने के लिए और इसमें आपको जो इस तरह जो की symbol में आपको वता रहा था इसमें आपको क्या कने 5 नबर पर आपको जो positive तार लगाने और 6 नब अब ही मैं आपको जो छोटा सा वीडियो क्लिप दिखा देता हूं इसके connection और इसके जो डाटा सीट के बारे में आपको दबा देजिए और फ्रेंज अगर यह वीडियो आपको आच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेर कमट जरूर करें थेंक्यू फर वाचिक में वीडियो बाबाए